नमस्कार, Jugaadu Besty में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। और आज मैं अपने लिए बनाने जा रही थी अपनी फ्रूट टी, सोचा आप लोगों से भी शेयर करूँ। एक्चुअल में Greentea है और इसको आज हम लोग अपना स्वाद देने वाले हैं फ्रूट्स का। अक्सर मैं इस तरह से भी पीती हूँ, तो आज बनाई तो सोचा आप लोगों से भी शेयर करूँ। इससे पहले भी पूरे के पूरे दस तरीके शेयर किए कि कैसे हम लोग इसको tasty बना सकते हैं। जिन लोगों ने वीडियो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करेंगे तो आप वीडियो के थ्रू पहुँच सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा। देखिए, मुझे बनानी है दो कप चाय, तो दो कप मैंने रखा पानी, थोड़ी सी इसमें डाल दी Greentea लीव्स। इसको हम लोग बॉयल होने रख देंगे दो मिनट के लिए। तब तक इधर तैयारी कर लेते हैं हम लोग। एक मैं काट रही हूँ ऑरेंज, थोड़ा सा हमें चाहिए होगा जूस, दो से तीन चम्मच या जितना भी आपको पसंद है उतना आप जूस निकाल लें। थोड़ा सा मैं इसको यूँ ही बस निचोड़ के निकाल लेती हूँ, ये रख देती हूँ मैं, बाद में यूज हो जाएगा। अब ये थोड़ा सा लिया हुआ मैंने कीवी, चाहें तो आप इसको चम्मच से भी इस तरह से मैश कर सकते हैं और चाहें तो आप इसको मिक्सी में डाल के एक बढ़िया सा पेस्ट बना लें। देखिए, मैं यहाँ पर सिर्फ अपने दो फ्रूट्स ले रही हूँ, एक ऑरेंज और कीवी। आप चाहें तो इसकी जगह अपना कोई भी पसंदीदा जो भी आपका फल है वो आप इसमें यूज कर सकते हैं। स्ट्रॉबेरी अगर आपके पास है तो वो आप यूज करें, उसका भी इसमें Greentea में Taste बहुत बेहतरीन लगेगा। और देखिए, चाय भी हमारी अब तक खोल चुकी है, दो मिनट हो चुकी है और कितना हमारा बढ़िया सा कलर आ चुका है। अब कलर तो आ चुका है, पर ये कलर के साथ साथ कसैली भी है, तो इसी कसैलेपन को हम लोग दूर करने वाले हैं अपने इन्हीं फ्रूट से। चाय छान लेते हैं हम लोग और बस इसमें हम लोग अपना पसंदीदा फ्लेवर मिला देंगे। आपको ऑरेंज पसंद है, आप इसमें ऑरेंज का जूस डालिए, दो चम्मच आप जूस डालेंगे ना, और उसके बाद आप जब इसको पिएंगे ना तो भूल जाएंगे कि इसमें हमारी कोई Greentea की कड़वाहट है, कुछ भी आपको फील नहीं होगा कि आप Greentea पी रहे हैं। देखिए, दूसरे कप में मैं एक चम्मच अपना ये कीवी का पेस्ट डाल लेती हूँ और देखिए एक हमारी ऑरेंज फ्लेवर में बन गई और एक कीवी फ्लेवर में। अब जब आप इसको पिएंगे ना तो आपको बिल्कुल भी ऐसे लगेगी नहीं कि आप ये कड़वी कड़वी सी Greentea पी रहे हैं, बहुत बेहतरीन लगेगी, एक फीका सा आपके जूस का Taste आएगा। तो देखिए कितना आसान तरीका था ना Greentea की कड़वाहट को दूर भगाने का। कोई भी अपना पसंदीदा फल जो भी आपके घर में पड़ा वो आप इसमें मिलाइए और अपने मन चाहे, आ, फल के Taste का आनंद लीजिए और इस Greentea के फ़ायदों को भी अपनी लाइफ में ऐड करिए। एक से दो कप ज़रूर पीजिए और इन गरम-गरम चुस्कियों के साथ में वीडियो को LIKE करना मत भूलें। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को Subscribe भी कर लें, जिससे हम लोग इसी तरह से नई-नई टिप्स के साथ जुड़े रहें। जल्दी मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपनी सेहत का पूरा ध्यान रखिए और जो भी सेहत से जुड़ी हुई चीज़ें उनको ज़रूर एंजॉय करिए। Thank you.